नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसी चमत्कारी तीन चीजों के बारे में बताएंगे जो दोस्तों रातों रात आपके शरीर की हर बीमारी को चाट जाएंगी और आपके शरीर को बिल्कुल निरोगी बनाने का काम करेंगे। नसों की ब्लॉकेज का भी इससे कारगर कोई इलाज हो नहीं सकता। और यदि आपको जोड़ों का दर्द है, गठिया का दर्द है, घुटनों का, यानी किसी भी प्रकार का दर्द है, या आपकी हड्डियों से कटकट की आवाज आती है, घुटनों में, जोड़ों में दर्द है, या ग्रीस की कमी हो गई है, या आपकी हड्डियां आवाज करती हैं, तो दोस्तों इससे बेहतर कोई इलाज हो नहीं सकता। ये आपके शरीर की बीमारियों को चाट जाने वाली औषधि है। आपके शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति बढ़ाने वाली औषधि है। और दोस्तों आज की इस वीडियो की जो मुख्य सामग्री है वह है दोस्तों तीन। पहला हल्दी, दूसरा methi dana और तीसरी sonth. तो चलिए आपको पहले बताते हैं कि आपने इस नुस्खे को बनाना कैसे है, उसके बाद बताएंगे इससे होने वाले चमत्कारी फायदों के बारे में। आपने क्या करना है, इन तीनों सामग्री को हल्दी, मेथी और sonth, इनको 100-100 ग्राम की मात्रा में ले लेना है और इनका पीस कर चूर्ण बना लेना है। जैसे कि मैंने इनको एक एक चम्मच की मात्रा में इनका पाउडर लिया, तो आपने भी ऐसे 100-100 ग्राम इनको ले लेना है और उनका पीस कर पाउडर बना लेना है। अब जानते हैं इसके सेवन की विधि। दोस्तों आपने क्या करना है, इस मिक्सचर का एक एक चम्मच, एक चम्मच तो सुबह नाश्ते के बाद और एक चम्मच शाम को खाना खाने के बाद हल्के गुनगुने पानी के साथ लेना है। और दोस्तों इसको लेने के बाद आपने किसी भी अन्य सामग्री का सेवन नहीं करना है। यानी सुबह नाश्ते के आप एक घंटे बाद लेंगे तो उसके एक घंटे तक आपने कुछ भी खाना या पीना नहीं है। और रात को खाना खाने के बाद आप इसको लेंगे सोते समय, तो उसके बाद भी आपने कुछ भी खाना या पीना नहीं है। और आपने इसका सेवन ठंडे पानी के साथ नहीं, ना नॉर्मल के साथ, हल्के गुनगुने पानी के साथ ही लेना है, तभी दोस्तों ये नुस्खा काम करेगा। क्योंकि नुस्खे को हम कैसे लेते हैं ये बहुत महत्वपूर्ण बात होती है, आप इसको इग्नोर नहीं कर सकते बिल्कुल भी। अगर इग्नोर करेंगे तो जितने फायदे मिलने चाहिए वो फायदे नहीं मिलते। और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तो आपके शरीर के हर दर्द का इलाज हो जाएगा। आपने इसका सेवन लगातार पांच दिन तक करना है। और दोस्तों यदि आप ऐसा करते हैं तो दोस्तों आपके शरीर की गठिया की बीमारी भी दूर कर देगा, इतना कारगर नुस्खा है। आपके शरीर की हड्डियों को वज्र के समान मजबूत बना देगा। आपके पेट के रोगों का इलाज करेगा, कब्ज, गैस और एसिडिटी को दूर कर देगा। cholesterol की बीमारी को कंट्रोल करेगा, बैड cholesterol को दूर करेगा, अच्छे cholesterol की मात्रा को बढ़ाएगा, जिससे कि आपको heart blockage और heart attack का सामना ना करना पड़े, यानी दिल की बीमारी का इलाज हो जाए। दोस्तों डायबिटीज की बीमारी को कंट्रोल करने का काम करेगा, जिससे कि आप इस बीमारी और इस बीमारी से होने वाले कॉम्प्लिकेशन से बचे रहें। दोस्तों, यदि आपकी छाती में कफ जमा है, बलगम जमा है, तो उसको भी निकालने का काम करेगा। कोल्ड कफ का इससे कारगर कोई इलाज हो नहीं सकता। आपके दिल को मजबूत करेगा, जिससे कि आपका दिल प्रॉपर रूप से वर्क करेगा। दोस्तों, आपको थकान की समस्या नहीं होगी, थकान की समस्या आपकी दूर हो जाएगी। दोस्तों, इससे खून की सफाई होगी, हमारा खून साफ होगा और जब हमारा खून साफ होगा तो दोस्तों हमें जो चेहरे पर नया ग्लो आएगा और खून के ब्लॉकेज की समस्या होती है ना, वो नहीं होगी। आपके शरीर की सभी बंद नसें खुल जाएंगी। इतना कारगर और इतना चमत्कारी है इस नुस्खे का सेवन। आपके हर तरह के दर्द को दूर कर देगा। यदि आपकी लुब्रिकेंट की समस्या है ना, यानी ग्रीस खत्म हो गया, जिसको हम लुब्रिकेंट बोलते हैं, कि जैसे कुछ लोगों में होता है ना कि उनके ज्वाइंट से कट-कट की आवाज आती है या फ्लूइड की कमी हो जाती है, जो कि घुटनों के बीच में लुब्रिकेशन बनाए रखता है, जिससे घुटनों की कार्टिलेज पर दबाव नहीं पड़ता, या किसी चोट के कारण आपको कोई समस्या है तो दोस्तों उसका भी ये एक कारगर इलाज है, आपको इस समस्या से बचा कर रखेगा। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाएं और इस नुस्खे का प्रयोग करें और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दें, हर तरह की बीमारी से बच रहे, क्योंकि इस नुस्खे का सेवन करने से आपके शरीर की इम्यून पावर भी बढ़ती है। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए, ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।